क्या किसानों की कर्ज माफी की नीति फेल हो चुकी है? इस पर हम बड़ी बहस करेंगे, लेकिन इससे जुड़ी हुई बड़ी जानकारी आपको दे दें। आंदोलनकारी किसानों और सरकार के बीच बैठक जो पिछले तीन घंटे से जारी थी, वो बैठक खत्म हो चुकी है। मुंबई में करीब तीन घंटे तक ये बैठक चली है। इस बैठक से निकलकर क्या सामने आया, जानने के लिए सीधे रुख कर लेते हैं हमारे संवाददाता गणेश ठाकुर इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। गणेश, सुलह का क्या फॉर्मूला निकला है?
जी देखिए, फॉर्मूला जो सबसे बड़ा निकला है वो वन विभाग की जमीन को लेकर है। जो आंदोलनकारी किसान थे जिन्होंने मार्च किया था, उसमें से 90 फीसदी किसान आदिवासी क्षेत्र से आते हैं और उनकी सबसे प्रमुख जो मांग जो मांग थी वो ये थी कि जो ज़मीन उनके पास है, जो उनके नाम पर नहीं और पिछले कई सालों से उस पर वो खेती करते हैं, उसे गुजारा करते हैं, वो ज़मीन उनके नाम की जाए।
जी।
फॉरेस्ट एक्ट 2006 में ये प्रावधान किया गया था, निर्णय लिया गया था 2005 के पहले की ज़मीन किसानों के नाम की जाएगी, लेकिन सरकार नहीं कर रही थी, इसीलिए ये एक बड़ा आंदोलन निकला। इसके अलावा कुल 12 मांगे थी जो सरकार के सामने रखी गई थी। और मैं आपको बाईं तरफ दिखाया हूँ, ये विधानसभा का परिसर है और यहाँ ये समिति कक्ष है। यहाँ पर अब भी आंदोलनकारी किसान नेता जो हैं वो मौजूद हैं और अभी ड्राफ्ट लिया जा रहा है। सरकार और इन नेताओं का जो डेलीगेशन था, इनके बीच जो बातचीत हुई वो खत्म हुई तीन घंटे बाद। अब किसान नेताओं ने एक ड्राफ्ट मांगा है, जो मांगे मानी गई हैं उनको लिखित रूप में मांगकर उनमें सरकार के दस्तखत भी मांगे हैं। जो छह मंत्री इसमें शामिल थे बैठक में, उनके दस्तखत वाला ये ड्राफ्ट मांगा जा रहा है और इसीलिए किसान नेता अभी भी अंदर हैं और जो मुख्य सचिव हैं राज्य के, वो ड्राफ्ट तैयार कर कर लेकर आए हैं।
हम्म।
और अब दस्तखत होने के बाद वो ड्राफ्ट किसान नेताओं को सौंपा जाएगा और उसके बाद
तो क्या कुल मिलाकर गणेश ये कहा जा सकता है कि चूँकि किसानों को अभी भी सरकार पर भरोसा नहीं है, इस वजह से जब तक लिखित में उनको आश्वासन नहीं मिल जाता वो वहाँ से नहीं हटेंगे?
जी बिल्कुल यही वजह है और इसीलिए ड्राफ्ट लेकर सबसे पहले दस्तखत वाले ड्राफ्ट लेकर किसान नेता किसानों के पास जाएँगे आजाद मैदान में। वहां किसानों के सामने जो जो मांगे मांगी गई थी उस पर सरकार ने क्या निर्णय लिया है ये किसानों के सामने रखा जाएगा। सरकार ने निर्णय ये लिया है कि वन जमीन किसानों के नाम पर करने के लिए छह महीने का समय मांगा है, जिसमें टेक्निकल एस्पेक्ट्स देखने के बाद जमीन उनके नाम की जाएगी।
हम्म।
इसके अलावा कर्ज माफी और कल्टीवेशन कॉस्ट के ऊपर डेढ़ गुना दाम और अन्य जो मांगे हैं उस पर भी एक समाधान निकला है, ऐसी जानकारी गिरीश महाजन ने आकर यहाँ पर दी है। किसान नेता बाहर आएँगे, ड्राफ्ट लेकर किसानों के पास जाएँगे, किसानों के सामने रखेंगे। किसान अगर उन्हें, उन्हें मानते हैं तो अपनी घोषणा करेंगे कि आंदोलन खत्म हो गया। लेकिन सरकार ने दावा किया है कि किसान नेता समाधान है, उन्हें वो पूरी तरह से आश्वस्त है कि सरकार जो लिखित रूप में दे रही है वो पूरा करेगी। टाइम बाउंड कार्यक्रम जो है वो सरकार की तरफ से उनके सामने रखा गया है। ये भी मांग उनके सामने थी कि लिखित रूप में दिया जाए और टाइम बाउंड कार्यक्रम उनके सामने रखा जाए वन जमीन और दूसरी मांगों को लेकर, वो सरकार ने माना है। इसीलिए किसान नेता अब ये ड्राफ्ट लेकर किसानों के।
बड़ी जानकारी गणेश ठाकुर हमारे संवाददाता मुंबई से दे रहे हैं। हालाँकि जब तक लिखित में पूरी तरह से आश्वस्त नहीं करती है सरकार, तब तक किसान वहाँ से नहीं हटेंगे। ये जानकारी मुंबई से सामने आ रही है, लेकिन सुलह का बीच का फॉर्मूला निकल चुका है।
ये है ABP News आपको रखे आगे।